Yeah, so hello everyone, Hitesh here, and today we're gonna talk about a web series called Cabinet of Curiosity जो कि Horror बेस्ड है। इसका फर्स्ट एपिसोड मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन करके अपनी ऑडेक्स वाली सीरीज में लेकर आ चुका हूँ। आपकी हर बार यही डिमांड होती है कि हॉलीवुड में कुछ लेकर आइए, इसी के साथ अगर कुछ Horror कंटेंट हो तो और भी मजा आ जाएगा। तो एज यूजुअल जैसी आपकी डिमांड वैसा मेरा काम। So now without wasting any time चलिए आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ, जिसकी शुरुआत में हम एक कब्रिस्तान में दो ग्रेव रॉबर्स को देख पाते हैं। ग्रेव रॉबर्स का मतलब ये होता है कि वो लोग जो कि कब्रिस्तान में मरे हुए लोगों के शरीर पर जो भी इंपॉर्टेंट चीजें एज वेल एज उनकी अंगूठी, सोने के दांत, उनके जेवर, ऐसी चीजों को चुराने का काम करते हैं। इनका नाम होता है हैरी और बर्टन। मगर जिस लाश पर से ये चीजें चुराने वाले होते हैं तभी वहां पर एक शख्स पहुंच जाता है जिसका नाम होता है मेसन। इसके हाथ में गन भी होती है और वो कहता है कि मैं यहाँ का रखवाला हूँ और तुम लोगों को इस गलत काम को करने से रोकूंगा, क्योंकि लोगों की यादें बसी होती है अपने खास परिजनों से, तुम आकर उनकी इंपॉर्टेंट चीजों को चुरा रहे हो। जिसके बाद वो कुछ आशावादी भाषण इनको देता है और कहता है कि अगर यहाँ से अभी नहीं निकले और इस काम को नहीं छोड़ा तो फिर तुम्हारी भी कब्र इसके पास में लग जाएगी। जिस पर ये दोनों ही जने यहाँ से डर कर भाग जाते हैं। मगर तब हमें मेसन की असलियत के बारे में पता चलता है जो कि खुद भी एक चोर होता है और इस वक्त सिर्फ इंतजार कर रहा था कि ये लोग आराम से गड्ढा खोदें, बॉडी तक पहुंच जाएं, उसके बाद में मैं यहाँ से इंपॉर्टेंट चीजों को चुरा कर निकल जाऊं। उस लेडी के मुंह में एक सोने का दांत भी होता है जो मेसन निकालकर अगले दिन हैंस नाम के एक शख्स को बेचने के लिए पहुंचता है। अब यहाँ हम व्यूअर्स को मालूम चलता है कि मेसन जो कि कभी बहुत सारा जुआ खेलता था, एक बार एक बड़ी रकम हार जाने की वजह से अब उसे धीरे धीरे करके किश्तों में वो पैसा चुकाना था और यही रीजन था कि वो ग्रेवयार्ड्स में जितनी भी लाशें पड़ी होती थी उनके सोने के दांत या फिर जेवर वगैरह बेचकर अपना कर्ज कम कर रहा था। लेकिन हैंस का कहना था कि इस बार जो तुम इंस्टॉलमेंट लेकर आए हो वो तो बहुत ही कम है तुम्हारी किश्तों के मुकाबले, अगर ऐसा ही चलता रहा तो बॉस तुम्हें जान से मार देंगे। जिस पर मेसन का कहना था कि मेरी दिक्कत सामान लाने की नहीं है, मेरी दिक्कत है उन कब्रिस्तान में बसे चूहों से, क्योंकि वो चूहे इतने ज्यादा परेशान करते हैं, कभी मुझे हाथ पर काट लेते हैं, कभी बॉडी से सामान चुरा कर ले जाते हैं और बहुत बार तो ऐसा हुआ है कि कब्रिस्तान में रखी हुई दफन बॉडी को ही ये इंटरनल सुरंग खोद कर वहां से ले जाते हैं। अगर ये चूहे मेरे रास्ते में ना आए तो मैंने कब की अपनी सारी किश्तें चुकाकर सारा कर्ज माफ कर लिया होता। जिस पर हैंस कहता है कि ये बेतुकी बातें तुम मेरे सामने तो कर रहे हो, लेकिन बॉस के सामने मत करना वरना वो तुम्हें जान से खत्म कर देंगे। तुम्हारे पास सिर्फ दो दिन है, जल्दी से सारा पैसा लेकर आओ। जिस पर मेसन कहता है कि एक तो वैसे भी मेरे हाथ पर चूहे ने काट लिया और ऊपर से वो कोई आम चूहे नहीं, मैंने दिन ब दिन नोटिस किया है कि इनका साइज बड़ा होता जा रहा है और अब तो दूर दराज देशों से भी ये चूहे आने लगे हैं। ये बंदरगाह से जहाजों में बैठकर यहाँ पर आ चुके हैं और धीरे धीरे करके जमीन में सुरंगों का जाल बना चुके हैं। और मैंने तो सुना है कि कब्रिस्तान के नीचे एक ब्लैक चर्च भी है। अब जहां तक आपने कभी मुंबई में, गोवा में या फिर कहीं और भी शहरों में अगर चर्चेस को देखा होगा तो उनका कलर ऑलमोस्ट व्हाइट होता है, क्योंकि वहां पर जीसस की पूजा होती है।
जबकि उसकी उल्टी और होता है शैतान, यानी कि काला जादू करने वाला, जिसे कि इंग्लिश में सैटन भी कहा जाता है, और इनके हमेशा ब्लैक चर्च होते हैं। अगर आप हनी सिंह के फैन होंगे तो एक बार हनी सिंह ने अपना एक सॉन्ग निकाला था सेटन, तो यहाँ पर वो एक काले जादू यानी कि शैतान की ही बात कर रहा था। ये वो जगह होती है जहां पर तंत्र मंत्र करके शैतानों को खुश किया जाता है और फिर काली ताकतें पाकर अमर या फिर अमीर होने का वरदान मांग लिया जाता है। जिस पर हैंस कहता है कि अगर अभी यहाँ से नहीं निकले तो मैं खुद ही तुम्हारी जान ले लूंगा। नेक्स्ट डे मेसन चुपके से एक मॉर्चरी पहुंचता है। यहाँ पर उसका एक फ्रेंड होता है जिसका नाम होता है जुई, और वो जुई से आकर कहता है कि तुमने जिस लाश के बारे में मुझे इन्फॉर्मेशन दी थी उसका तो सिर्फ एक ही दांत सोने का था, मैं तो चाहता हूं कि मुझे किसी ऐसे अमीर आदमी की लाश तक पहुंचा दो जिसके ढेर सारे सोने के दांत हो या फिर जेब में या फिर हाथों में बहुत सारा सोना पड़ा हो। जुई का कहना था कि जल्दी यहाँ से निकल जाओ, अगर तुम यहाँ से अभी नहीं निकले मेरे बॉस यहाँ पर आ जाएंगे और हमारी काली करतूतों का पर्दाफाश हो जाएगा और हमारा सच लोगों के सामने आ जाएगा कि हम मुर्दों को गाड़ देने के बाद में रात को उनकी कब्र से उनके सोने और जवाहरात चुरा कर भाग जाते हैं। लेकिन जुई, जिसे कि ड्रग्स लेने की आदत थी, इस बार मेसन उसके लिए खास ड्रग लेकर आया था और कहता है कि मुझे इस बार एक अच्छी इन्फॉर्मेशन दे दो, जहां पर वो चार पांच पड़ी लाशों को चेक करने लगता है, मगर उनकी बॉडीज में कुछ खास मिलता नहीं है। तभी एक बॉडी जो कि पर्दे में कवर थी, मेसन उसे खोल कर दिखाने की बात करता है, लेकिन जुई कहता है कि ये एक बड़े शिपमेंट डीलर की बॉडी है जिनकी डेथ कल ही हुई है और उनकी फैमिली आज आने वाली है। जब तक उसकी बॉडी को दफना नहीं देते तुम कुछ भी करोगे नहीं, क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो पुलिस यहाँ पर आकर तुम्हें और मुझे दोनों को लटका देगी। मगर फिर भी मेसन उसकी बात ना सुनकर सीधा पर्दा खोलकर उस बॉडी तक पहुंच जाता है और देख पाता है कि उसके ऑलमोस्ट आठ से दस दांत सोने के होते हैं। मगर तभी यहाँ पर उस शिपमेंट डीलर की बीवी पहुंच जाती है और बताती है कि हम इनसे बहुत ही ज्यादा प्यार करते थे, पानी में डूबकर इनकी मौत हो गई। उनके असिस्टेंट का कहना था कि हम इन्हें पूरे सम्मान के साथ में विदा करेंगे, जिस पर उसकी वाइफ कहती है कि हमारे पास एक खानदानी तलवार भी है जो कि द किंग जॉर्ज की थी, जब इन्हें दफनाया जाएगा तो वो तलवार भी मैं इनके साथ ही दफन कर दूंगी। इन बातों को सुनकर मन ही मन जुई और मेसन खुश हो रहे थे, क्योंकि अब सोने से इनकी जेबें भरने वाली थी। इन बातों को सोच सोच कर मेसन बहुत ही खुश हो रहा था। इस रात खूब सारी वो शराब भी पी लेता है और जाकर अपने घर में सोने ही वाला होता है कि तभी उसे अपने छत की सीलिंग में एक चूहे की पूंछ नजर आती है, तो वो उसे खींचता है, मगर खींचते के साथ ही वहां की सीलिंग टूट जाती है और ढेर सारे चूहे उसके ऊपर आकर गिरते हैं। लेकिन तभी हम व्यूअर्स को पता चलता है कि वो तो सिर्फ उसका एक सपना था। नेक्स्ट मॉर्निंग मेसन पहुंच जाता है ग्रेवयार्ड में और उस बॉडी को दफनाने के साथ में जो भी वहां का रीति रिवाज होता है, क्रियाक्रम, वो सब कुछ करवाता है और शान के साथ उनकी बॉडी को कॉफिन में डाल दिया जाता है। फिर रात को जब सब लोग चले जाते हैं तो वो इस बॉडी की कब्र को खोद कर उसमें से सारा सामान निकालने ही वाला होता है, मगर कॉफिन के खोलने पर उसे वो बॉडी नहीं मिलती। और जब वो देखता है तो वहां पर ऑलरेडी एक सुरंग के थ्रू चूहों ने उस बॉडी को ले जाने का तरीका ढूंढ लिया था। तो यहाँ पर मेसन को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आता है कि जब मैं चोरी करने वाला था तो आखिर उन्होंने मेरी बॉडी क्यों चुरा ली, और अगर मैंने इसमें से सोने का सामान निकाल कर अपने जुए की किश्तों को नहीं भरा तो भी मेरी मौत हो ही जाएगी। वो इस सुरंग में जाना नहीं चाहता था क्योंकि उसे डर लग रहा था, लेकिन अगर वो डर का सामना नहीं करता तो उसके दुश्मन उसे जान से मार देते, इसलिए बिना कुछ सोचे समझे वो भी उस सुरंग में चला जाता है। चूहे बहुत ही ज्यादा बड़े और ताकतवर थे जो कि बॉडी को स्पीड से खींचे जा रहे थे, लेकिन मेसन भी अपनी बंदूक और एक टॉर्च के साथ में उनका पीछा करता ही जा रहा था। अब क्योंकि मेसन थोड़ा मोटा था और भारी भी था तो इस वजह से जो नीचे की जो सुरंगें थी उनमें से एक सुरंग खुल जाती है, वहां एक छेद हो जाता है, आगे जाने का रास्ता नहीं था, यानी कि अगर वो आगे बढ़ता तो सुरंग में गिर जाता। लेकिन मेसन को कैसे भी करके उस बॉडी तक पहुंचना ही था, इसलिए वो अपनी पूरी ताकत लगाकर साइड के कॉर्नर्स में से निकलने की कोशिश करता है, मगर गलती से अंधेरा होने की वजह से एक लकड़ी का तना उसकी आंख में घुस जाता है, उसकी आंख फूट जाती है, उसे बहुत गुस्सा आता है, इसलिए वो जोर से उस तने को खींचता है। तभी जमीन में बनी एक और सुरंग खुल जाती है और वो उसके अंदर गिर जाता है। ढेर सारे पत्थर उसके ऊपर गिर जाते हैं और वहां जहां से ये आया था वो रास्ता भी बंद हो चुका था। मगर फिर भी मेसन हार नहीं मानता और वहां से आगे जाने की कोशिश करता है, लेकिन तभी बाकी के चूहे उस पर हमला कर देते हैं। गुस्से में आकर मेसन अपनी गन निकालता है और उन चूहों को शूट करने की कोशिश करता है, मगर गलती से वो अपने ही पैर पर गोली मार लेता है। अब तो उसे बहुत ही ज्यादा दर्द हो रहा था, लेकिन इस दर्द से ज्यादा उसकी जिंदगी की कीमत थी, इसलिए अंधेरी सुरंगों में वो आगे बढ़ता ही रहता है और तभी वहां का सबसे बड़ा मॉन्स्टर चूहा उसके सामने आ जाता है। उसका साइज इतना बड़ा था कि वो मेसन से भी डबल लग रहा था, लेकिन मेसन के हाथ में जो गन थी वो उसे शूट कर देता है और जान बचाकर भागने के चक्कर में एक और जमीन में बनी सुरंग में गिर जाता है। ये सुरंग बहुत ही ज्यादा डीप थी। गिरते वक्त वो एक ऐसी जगह पहुंचता है जहां पर सारे हड्डियों के कंकाल पड़े थे। उसे लग रहा था बाहर निकलने का अब कोई भी रास्ता नहीं है, ऊपर से बड़े बड़े मॉन्स्टर चूहे उसके पीछे पड़ चुके हैं, अब उसका अंतिम समय करीब है। लेकिन तभी वो देख पाता है कि जितने भी कंकाल यहाँ पर मौजूद हैं उनमें किसी में सोने की अंगूठियां हैं, किसी का हीरो का हार है, यानी कि जितने भी लोग यहाँ पर बॉडीज खींच कर लाई गई थी, मांस तो पूरा क्लियर हो चुका था मगर जवाहरात अभी भी बचे हुए थे। इनफैक्ट अब तो उसे किंग जॉर्ज की तलवार भी मिल चुकी थी। इतने सारे खजाने को देखकर मेसन पागल हो चुका था और उन सभी का सामान अपनी जेबों में भरने लगता है। तभी मेसन को दिखाई पड़ता है कि ये तो वही ब्लैक चर्च है जहां पर शैतान से ताकतें मांगकर अमरता को पाया जा सकता है, और तो और इन चूहों को भी जितनी भी ताकतें मिली है वो इसी चर्च की वजह से मिली है। तभी यहाँ मेसन की नजर वहां के पादरी पर जाती है जिसने खुद भी ब्लैक कलर का सूट पहन रखा था, मगर अब तो वो खराब हो चुका था। उसके गले में एक बहुत ही शानदार सोने का ताबीज था, नेकलेस कह सकते हैं इसे। मेसन की उस पर नीयत खराब हो जाती है और वो उसको निकालने की कोशिश करता है, बट स्टिल वो पादरी अभी भी अंदर से कहीं ना कहीं जिंदा था और वो मेसन पर हमला करने लगता है और सिर्फ एक ही लाइन बोलता है कि ये मेरा है, ये मेरा है। लेकिन अब क्योंकि मेसन के हाथ में तलवार थी तो वो उस पादरी से अपना पीछा छुड़ाकर एक सुरंग में घुस जाता है और बाहर निकलने की कोशिश करता है। मगर उसकी बुरी किस्मत अभी भी उसका पीछा छोड़ने वाली कहाँ थी, जहां एक तरफ तो उसके पीछे पादरी था, वहीं दूसरी ओर एक मॉन्स्टर चूहा भी पहुंच जाता है। यानी कि अब तो मौत पक्की थी, लेकिन मेसन हार नहीं मानना चाहता था और वो तलवार लेकर खड़ा हो जाता है चूहे के सामने। मगर वो मॉन्स्टर चूहा ज्यादा ताकतवर और तेज था, जिसकी वजह से मेसन की तलवार गिर जाती है। और अब तो उसे भी लग रहा था कि ये इसका अंतिम वक्त आ चुका है, लेकिन तभी एक तना उसके हाथ में आ जाता है और वो उसे जोर से खींचता है तो एक बड़ा पत्थर उस चूहे पर गिरता है और वो चूहा वहीं मारा जाता है। खैर अब जहां से वो पत्थर गिरा था वहां ऊपर टॉर्च की रोशनी में जब वो देखता है तो उसे चमकती हुई रोशनी नजर आती है। उसे लगता है कि सुबह हो चुकी है, सूरज की किरण ऊपर से आ रही है, यानी कि अगर वो ऊपर तक कैसे भी करके पहुंच जाए तो बाहर का रास्ता उसे मिल जाएगा और ढेर सारे खजाने के साथ में वो एक अपनी नई लाइफ शुरू कर सकता है। वो अपनी पूरी ताकत से उसमें चढ़ने लगता है और सिर्फ एक ही बात बोलने लगता है कि रास्ता कठिन और जोखिम भरा है, लेकिन आगे जिंदगी की नई उम्मीद है। और ऐसा बोलते बोलते जब वो आगे बढ़ रहा था तो उसे काफी तकलीफ भी हो रही थी, क्योंकि टांग में ऑलरेडी वो अपनी गोली मार चुका था, मगर हिम्मत नहीं हारते हुए वो सीधा पहुंच जाता है ऊपर की तरफ। मगर यहाँ पर उसके साथ एक गड़बड़ हो जाती है, क्योंकि टॉर्च की रोशनी में कॉफिन की उल्टी तरफ की गोल्ड प्लेट ही चमक रही थी, वो कोई सूरज की रोशनी नहीं थी। और तभी ढेर सारे चूहे आकर उसे अपना नाश्ता बना लेते हैं। सीन शिफ्ट होता है थोड़ी देर बाद में, जहां पर वो ग्रेव रॉबर्स पहुंचते हैं और एक ग्रेव को खोलते हैं जहां पर हमें खुद मेसन की लाश दिखाई पड़ती है, लेकिन उसके पास पड़ा था बहुत सारा खजाना। इन दोनों चोरों को लगता है कि ये सारा खजाना हमें मालामाल बना देगा। वो उसे छूने की कोशिश करते हैं, लेकिन मेसन की बॉडी हिलती है और तभी उसका मुंह खुलता है और ढेर सारे चूहे उसमें से निकलते हैं। और इसी के साथ ये स्टोरी यहीं पर खत्म होती है। I hope guys कि वीडियो आपको पसंद आया होगा, और अगर आया है तो इसे लाइक comment शेयर जरूर कीजिएगा। इसका थर्ड पार्ट मैं जल्दी ही लेकर आऊंगा। सो तब तक के लिए।